दोस्तों, स्वागत है आपका Amplifier World चैनल में। और आज कुछ बातें उन सब्सक्राइबर के सवालों के जवाब देने की है जो अक्सर पूछा करते हैं, सर आपका रिपेयर शॉप कहाँ है, आप कहाँ रहते हैं और आप अपने जो PCB है वो किस तरीके से डिज़ाइन करते हैं, कौन सा प्रिंटर इस्तेमाल करते हैं और आपका वर्किंग सेटअप वर्कशॉप कैसा है। तो देखिए आज ये वीडियो उसी के ऊपर है, तो देख लीजिए किस टाइप से मैं वर्क करता हूँ। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ ये बता दूँ कि मेरा बैकग्राउंड जो है इलेक्ट्रॉनिक्स से बिल्कुल भी नहीं है। मेरा इलेक्ट्रॉनिक्स से ऐसा कोई कनेक्शन नहीं है कि जिससे मैं ये कहूँ कि मैंने इसका कोई कोर्स किया है या फिर कोई इस पर बहुत ज़्यादा पढ़ाई की है। इलेक्ट्रॉनिक्स का ज्ञान बस मेरा प्रैक्टिकल ही है और इसके अलावा जो भी इंटरनेट पर उपलब्ध आर्टिकल्स हैं उनको पढ़ने के बाद जो नॉलेज मिलती है वही आपके साथ शेयर करता हूँ। इसके साथ मेरा जो मेन फील्ड है वो है इलेक्ट्रिकल का फील्ड, यानी इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रिकल से मैं जुड़ा हुआ हूँ, जिसमें कि बड़े-बड़े पैनल्स और मोटर्स रिपेयर और भी बहुत सारे इलेक्ट्रिकल्स के मेजर प्रॉब्लम्स को मैं रिपेयर करता हूँ। तो ये कुछ वीडियो की झलकियाँ थी जो कि मैं अपने साइट पर वर्क करता हूँ। तो चलिए अब इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करते हैं। तो देखिए ये रहा मेरा कंप्यूटर्स और कंप्यूटर्स पर मैं इस तरीके से सर्किट डायग्राम बनाता हूँ। तो ये सर्किट डायग्राम रखा हुआ है और एक यहाँ पर PCB मैं डिज़ाइन करके बना रहा हूँ जो कि लगभग हज़ार से बारह सौ वाट का आउटपुट देगा और प्लस माइनस हंड्रेड वोल्ट की सप्लाई पर चलेगा। और ये रहा मेरा चाय का कप, क्योंकि PCB design करते समय चाय पीना मुझे बहुत पसंद है। और दोस्तों प्रिंट आउट लेने के लिए यूज़ करता हूँ मैं लेज़र जेट प्रिंटर। तो देखिए ये लेज़र जेट प्रिंटर है और इसमें आप देख सकते हैं कि जो मैंने पेपर यूज़ किया है ये मैगज़ीन के पेपर यूज़ किए हैं, मैंने कोई फ़ोटो पेपर यूज़ नहीं किया है। और देखिए जो प्रिंटर है उसका मॉडल नंबर आपके स्क्रीन के सामने दिखाई दे रहा है। बहुत से सब्सक्राइबर ऐसा करते हैं कि कलर प्रिंट में अपना प्रिंट आउट लेते हैं और उसके बाद मैसेज करते हैं कि सर हमारा प्रिंट तो आ ही नहीं रहा है कॉपर क्लैड के ऊपर। तो दरअसल आपको लेना है लेज़र जेट प्रिंटर से प्रिंट। और देखिए जो PCB बनने के बाद जिसको PCB को गलाने का प्रोसेस है इस तरीके से यहाँ चलते रहता है एक साइड में, जिसको आ, मुझे मॉनिटर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसके साथ साथ मेरा यहाँ पर ये सेटअप है जिसे मैं रिपेयर रिपेयर तो नहीं कहूँगा, जो भी प्रिंटेड सर्किट बोर्ड है, सर्किट डिज़ाइन जो किए जाते हैं, सर्किट्स बनाए जाते हैं, वो यहाँ पर बनाए जाते हैं। और ये एक छोटा फ़ैन लगा रखा है। ये फ़ैन क्या होता है कि जब हम वर्क करते हैं तो सोल्डरिंग आयरन का जो स्मोक होता है इस एरिया में, वो इस फ़ैन जो है इसको सक करके दूसरी साइड फेंक देता है, जिससे कि जो हानिकारक धुआँ है आपके बॉडी के अंदर नहीं जाता। फ़िलहाल अभी यहाँ कोई सोल्डरिंग वर्क नहीं चल रहा है, तो इसीलिए इस फ़ैन को मैं अभी ऑफ़ कर देता हूँ। एंड एक ये वेरिएबल पावर सप्लाई सोर्स है मेरे पास, जो कि 35 वोल्ट मैक्सिमम दे सकता है, और उस सोर्स को पावर अप करने के लिए मैंने लैपटॉप चार्जर का यूज़ किया है, जो कि उन्नीस वोल्ट का आउटपुट देता है, और ये बूस्ट कन्वर्टर पर जाता है और उसे 35 वोल्ट का आउटपुट देता है। और ये जो टर्मिनल्स हैं इस पर मुझे वोल्टेज मिल जाता है, जो आप स्टड देख रहे हैं। तो फ़िलहाल अभी इस फ़ैन को मैं बंद कर देता हूँ क्योंकि सोल्डरिंग वर्क अभी यहाँ नहीं चल रहा है। अब बात करते हैं PCB बन जाने के बाद प्रिंट कैसे लिया जाए। तो देखिए यहाँ पर मैंने PCB डिज़ाइन कर ली है। अब इस PCB को मैं प्रिंट करूँगा। तो PCB डिज़ाइन करने के लिए मैं स्प्रिंट लेआउट इस सॉफ्टवेयर का मैं यूज़ कर रहा हूँ। और इस सॉफ्टवेयर में अभी तक जो मैंने काफ़ी सारी PCB बनाई है, डिज़ाइन की है, और ये काफ़ी अच्छा सॉफ्टवेयर है। अगर आपके पास कंप्यूटर्स हैं तो आप इसी सॉफ्टवेयर का यूज़ करके आप अपना PCB डिज़ाइन कर सकते हैं। थोड़ा वक्त लगता है इस सॉफ्टवेयर को सीखने में, लेकिन आ, कमाल का सॉफ्टवेयर है। तो चलिए इसका मैं प्रिंट आउट यहाँ पर ले लेता हूँ। दोस्तों इस सॉफ्टवेयर में जब हम PCB का प्रिंट लेते हैं तो ये हमारे पास ऑप्शंस होता है कि हम एक पेज के ऊपर इसके कितने प्रिंट हम सेट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं इस पेज पर दो प्रिंट सेट कर देता हूँ। हालांकि हमें मैं इसमें चार प्रिंट भी ऐड कर सकता था, लेकिन फ़िलहाल दो प्रिंट ही काफ़ी है। प्रिंट कमांड जाने के बाद प्रिंटर चालू हो गया है। देखिए उसका टोनर वार्म अप हो रहा है, क्योंकि प्रिंटर को हम फर्स्ट टाइम ऑन करते हैं तो इमीडिएट प्रिंट नहीं आता है, क्योंकि इसका टोनर हीट के बाद पिघलता है, इसीलिए इसको वार्म अप होना पड़ता है। तो लीजिए ये मेरा प्रिंट आउट आ गया। अब मैं इसको कटिंग कर लेता हूँ। तो देखिए कटिंग मैंने इस तरीके से कर ली है, क्योंकि ये तो पेपर में जहाँ जितना एरिया मुझे प्रिंटिंग मिला मैं उतना एरिया मैंने यहाँ पर कट कर लिया है। तो देखिए इसमें पेपर के ऊपर ऑलरेडी बहुत कुछ लिखा हुआ है, लेकिन वो हमारे कॉपर क्लैड के ऊपर प्रिंट नहीं होगा। तो देखिए ये कॉपर क्लैड का ये पीस मैंने यहाँ से कट आउट किया है और उसे आ, किसी जो वूल होता है, जो डिश वॉश करने के लिए जो इस्तेमाल, जो बर्तन धोने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जो वूल होता है, स्टील वूल, उसका मैंने यूज़ करते हुए इस कॉपर क्लैड को साफ़ किया है। अब ये जो प्रिंट है इसको मैं उस कॉपर क्लैड के ऊपर प्रेस कर दूँगा। दोस्तों ये एक जो टोनर है इसको ट्रांसफ़र जो हमें कॉपर क्लैड पे ट्रांसफ़र करना है उसके लिए हमें हीटिंग की ज़रूरत होती है। तो ये जो पेपर का पीस है जिसके ऊपर टोनर ट्रांसफ़र मेथड से हमने प्रिंट आउट लिया है, अब हम इसको अपने इस कॉपर क्लैड के ऊपर इस सारा टोनर ट्रांसफ़र करेंगे, लेकिन उसके लिए हमें एक आयरन की ज़रूरत होगी जो कि अच्छी तरीके से हीट होना चाहिए। और उस आयरन में ऐसा जो उसका प्लेट साइड जो है, जो हीटिंग प्लेट साइड है, उसमें किसी भी प्रकार के होल नहीं होने चाहिए, बिल्कुल प्लेन होना चाहिए। तो सबसे पहले इसके ऊपर बिल्कुल सॉफ्ट तरीके से आप उसको आयरन को रख दीजिए, जिससे कि इसके ऊपर जो कॉपर क्लैड के ऊपर जो टोनर है वो चिपक जाएगा। और उसके बाद आपका पेपर जैसे जैसे आप आयरन इधर उधर मूव करेंगे तो ये पेपर भी कॉपर क्लैड के ऊपर चिपका रहेगा और इधर उधर मूव नहीं होगा, जिससे प्रिंट ख़राब नहीं हो जाएँगे। अगर आप सडनली प्रेस कर देंगे इस पेपर को और आयरन घुमा देंगे तो कॉपर क्लैड के ऊपर ये पेपर फिसल जाएगा और सारा जो टोनर है बिखर जाएगा। जो टोनर है आपके कॉपर क्लैड के ऊपर इधर उधर चिपक जाएगा, जो कि आपके प्रिंट आउट को ख़राब कर देगा। फिर आपको दोबारा प्रिंट लेना पड़ेगा और कॉपर क्लैड को भी साफ़ करना पड़ेगा। तो इस रीवर्क से बचने के लिए आप जो है सबसे पहले आयरन को धीरे से रखिए, थोड़ा देर वेट कीजिए दस से पंद्रह सेकेंड। उसके बाद ये पेपर ऑटोमेटिकली कॉपर क्लैड के ऊपर चिपक जाता है। उसके बाद आयरन को धीरे धीरे इस पेपर के ऊपर पूरा घुमाइए और आयरन की हीटिंग आप थोड़ा हार्ड रखिए, जैसे कि कॉटन का सेटिंग जो होता है आयरन के ऊपर सेटिंग होती है क्लॉथ के हिसाब से, तो हार्ड जो हीट होता है, जो ज़्यादा गर्म होता है, वो कॉटन के लिए रिकमेंड किया जाता है। तो आप आयरन की सेटिंग कॉटन पर रखिए और उसके बाद इसको आप प्रेस कीजिए। मैक्सिमम सेटिंग फुल ज़्यादा मत करिए, क्योंकि ज़्यादा हीट से भी कॉपर क्लैड ख़राब हो जाता है। चार से पाँच मिनट प्रेस करने के बाद ये पेपर कॉपर क्लैड के ऊपर पूरी तरीके से चिपक जाएगा। अब हमें इस पेपर को, यानी कि इस कॉपर क्लैड को पानी के अंदर भिगो देना है, जिससे कि इसके ऊपर का पूरा पेपर गल जाएगा पानी में और कॉपर क्लैड के ऊपर केवल टोनर वाली ब्लैक प्रिंट रह जाएगी। दोस्तों ये एक प्लास्टिक का कंटेनर है, इसके अंदर हम अपना क्लैड डाल देंगे और इस कंटेनर को हम सादे पानी से फिल कर देंगे। तो चलिए मैं इसमें थोड़ा सादा पानी ऐड कर देता हूँ। अगर आप थोड़ा हल्का गर्म पानी ऐड करते हैं तो कागज़ के गलने की स्पीड जो है ज़्यादा रहेगी, वो बहुत जल्दी ये कागज़ गल जाएगा। तो चलिए अब दूसरी तैयारी करते हैं। इस setup को लगाता हूँ मैं। ये मेरा एक ऐसा setup है, शेकिंग setup है। जैसे कि अगर हम किसी कंटेनर में फेरिक क्लोराइड लेते हैं और कॉपर क्लैड डालते हैं तो हमें उस कंटेनर को लगातार शेक करते रहना पड़ता है, हिलाते रहना पड़ता है। तो यहाँ पर ये सेटअप है जो कुछ इस तरीके से हिलता रहेगा दाएँ बाएँ। तो ये चलता है ब्लूटूथ से। इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड किया था बहुत पहले कि ये किस तरीके से काम करता है। तो देखिए मैंने इसे एम्पलीफायर से जोड़ा है इस सेटअप को और मैं अपने एम्पलीफायर में जो है कि ब्लूटूथ के ज़रिए वन हर्ट्ज़ का साइन वेव सिग्नल इंसर्ट करूँगा। इस वन हर्ट्ज़ के सिग्नल से जो मेरा एम्पलीफायर का स्पीकर आउटपुट है उससे एक डीसी मोटर जुड़ी हुई है, गियर मोटर, जो कि लेफ़्ट एंड राइट घूमती है एसी वेव के कारण वन हर्ट्ज़ की। और इसके ऊपर एक प्लेट लगा हुआ है, उस प्लेट के ऊपर मैं अपना कंटेनर रख देता हूँ जिसमें फेरिक क्लोराइड रखा हुआ होता है और वो धीरे धीरे शेक करता रहता है। तो देखिए यहाँ पर फ्रीक्वेंसी मैं वन हर्ट्ज़ सेट कर देता हूँ। फ्रीक्वेंसी फीड करने के लिए मैं यहाँ पर फंक्शन जनरेटर इस ऐप का यूज़ कर रहा हूँ। ये ऐप आपको प्ले स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा और इसे आप अपने स्मार्टफोन में डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैंने वन हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी सेट की है और जैसे मैं आउट बटन दबाऊंगा तो मेरे एम्पलीफायर के स्पीकर वायर से वन हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी आउट होगी। काफ़ी स्लो चल रहा है, शायद फ्रीक्वेंसी और बढ़ाने की ज़रूरत है, तो मैं और फ्रीक्वेंसी बढ़ा के देखता हूँ, थोड़ी स्पीड बढ़ जाएगी। तो हाँ, अभी ये थोड़ी स्पीड पहले के मुकाबले बढ़ी है। तो देखिए दोस्तों 1.2 हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पर इस तरीके से लेफ़्ट राइट मूवमेंट मुझे मिल रहा है। इसके ऊपर मैं अपना कंटेनर रख दूंगा। चाहूँ तो मैं फ्रीक्वेंसी इससे ज़्यादा बढ़ा सकता हूँ, लेकिन अगर ज़्यादा फ्रीक्वेंसी रहेगी तो इसका मूवमेंट और फास्ट हो जाएगा और नतीजा जो फेरिक क्लोराइड लिक्विड है वो स्पिल आउट हो जाएगा। देखिए जैसे मैं इस अभी फ्रीक्वेंसी मैंने कम की है, वन हर्ट्ज़ से भी थोड़ी कम कर देता हूँ, मिली हर्ट्ज़ में 0.8 हर्ट्ज़ के करीब या 0.9 हर्ट्ज़ के करीब रखना ज़्यादा सही होगा। देखिए टू हर्ट्ज़ पे इस तरीके से फास्ट चलने लगता है। इतने में तो पूरा लिक्विड स्पिल आउट हो जाएगा पूरा न्यूज़पेपर के, इसीलिए मैंने न्यूज़पेपर नीचे रखा है ताकि फर्श गंदा ना हो। तो दोस्तों हमने अभी अपनी कॉपर क्लैड पानी के अंदर डाल रखी थी, तो देखिए ये भी अब धीरे-धीरे जो पेपर है इसके ऊपर वो नर्म हो गया है। अब हम इस पेपर को इसके क्लैड के ऊपर से खींच सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है थोड़ा वेट और कर लेना चाहिए क्योंकि ज़्यादा जल्दबाजी प्रिंट ख़राब कर सकती है। तो देखिए हमने यहाँ पर अपना एक कंटेनर रख दिया है, इसके अंदर फेरिक क्लोराइड का लिक्विड ऑलरेडी है। अब इसको हमने इस ट्रे के ऊपर रखा है ताकि इसका लेफ़्ट एंड राइट मूवमेंट हमें मिल सके। तो चलिए अब आ, मैं इसको ऑन करता हूँ और अपना कॉपर क्लैड इस लिक्विड में डुबो देता हूँ।
दोस्तों, हमारा कॉपर क्लैड बिल्कुल रेडी हो चुका है और कॉपर क्लैड के ऊपर जो पेपर हमने पेस्ट किया था, देखिए वो पेपर आसानी से अब निकल जा रहा है और पेपर के ऊपर जो टोनर लगा हुआ था वो अब कॉपर क्लैड के ऊपर पूरी तरीके से ट्रांसफ़र हो गया है। तो इस पेपर को हम काफ़ी सावधानी से बाहर निकालेंगे। अगर ज़्यादा झटके से हम इसे बाहर निकालेंगे तो जो ब्लैक टोनर है वो भी इस पेपर के साथ साथ उखड़ जाएगा और फिर हमें इस क्लैड को परमानेंट मार्कर से उखड़े हुए भाग को लगाकर उसे रिपेयर करना पड़ेगा। और कई बार ज़्यादा उखड़ जाने से, पतली ट्रैक उखड़ जाने से रिपेयर वर्क उतना अच्छा नहीं हो पाता है। इसीलिए कोशिश यही रहनी चाहिए कि पेपर बहुत आराम से धीरे से निकाला जाए ताकि किसी प्रकार की कोई प्रिंट ना उखड़े। और जो जॉइंट्स जहाँ पर कॉपर गल जाना है उसके आसपास अगर कोई पेपर का टुकड़ा लगा रह जाता है तो उसे क्लीन कर लेना चाहिए। तो दोस्तों, अब हमारा कॉपर क्लैड यहाँ पर बिल्कुल रेडी है फेरिक क्लोराइड के लिक्विड या फेरिक क्लोराइड के घोल में डूबने के लिए। तो चलिए इसे उसी लिक्विड में हम डाल देते हैं। सो बेस्ट ऑफ लक, <laughs> अच्छी क्वालिटी का PCB बन के बाहर निकलना। तो चलिए अब इसकी शेकिंग हम शुरू करते हैं। दोस्तों, PCB को तैयार होने में थोड़ा वक्त लग जाता है, 10 से 15 मिनट शेकिंग के लिए लगते हैं। तो चलिए तब तक दूसरे काम कर लेते हैं। दोस्तों, 10 से 15 मिनट के बाद PCB हमारा रेडी हो गया है और जो अननेसेसरी कॉपर था वो अब गल चुका है। चलिए एक बार इसका हम पास से इसको इंस्पेक्शन कर लेते हैं कि पूरा कॉपर गला है या नहीं, या कुछ शेष रह गया है। दोस्तों, फेरिक क्लोराइड के लिक्विड में डायरेक्टली हाथ नहीं डालना चाहिए। ग्लव्स पहन के या फिर आप इस तरीके से ट्वीज़र या चिमटी का इस्तेमाल कर सकते हैं और देख सकते हैं कि आपका इसमें कहीं कॉपर जो है छूट तो नहीं गया है। तो इसमें देखिए अभी इस साइड में आपको थोड़ा कॉपर लगा हुआ दिखाई दे रहा होगा, जो कि अभी पूरी तरीके से गला नहीं है। मुझे लगता है इसको अभी पाँच मिनट और इसमें डुबोना पड़ेगा, उसके बाद ये पूरी तरीके से गल जाएगा।
इसके बाद दोस्तों, ये जो स्टैंड है आपको टॉप पे दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर मेरा इस तरीके से मोबाइल रखा होता है और इसके नीचे का हिस्सा यहाँ पर फोकस करके मैं सर्किट डायग्राम ड्रॉ करता हूँ, या फिर कोई सर्किट ऐसे मैं बना रहा हूँ तो उसको इस तरीके से करता हूँ। तो देखिए ये मैंने इस तरीके से रखा और इस तरीके से रखने के बाद यहाँ से मैं कैमरा ऑन कर देता हूँ और यहाँ नीचे का शूटिंग हो जाती है। तो ये जो सेटअप बना हुआ है एक नॉर्मली ऐसे ही बना हुआ है, एक वुडन का है, ना तो कोई कैमरा स्टैंड है ना कुछ, बस इसी तरीके से काम हो जाता है।
तो अभी हमारा फ़िलहाल ये जो PCB हमने उसमें लिक्विड में डुबोया था, ये पूरी तरीके से बन चुका है। अब इसमें ड्रिलिंग की बारी आती है। तो ड्रिलिंग के लिए मैं क्या इस्तेमाल करता हूँ, तो देखिए ड्रिलिंग के लिए इस टाइप की मोटर मैं यूज़ करता हूँ और ये हैवी ड्यूटी मोटर्स हैं जो कि बारह वोल्ट के लिए दुकानदार ने कहा था कि बारह वोल्ट पे चलती है, लेकिन असल में ये बारह वोल्ट की मोटर नहीं है। ये कम से कम इसे तीस वोल्ट तो पावर सप्लाई लगता है, तब उसके बाद जाके इसका फुल थ्री थाउजेंड आरपीएम आता है। बारह वोल्ट पर ये काफ़ी स्लो चलती है, तो इसीलिए मैंने ये सेटअप लगा रखा है मल्टीपल वोल्टेज का। अब इसे 35 वोल्ट में बूस्टअप करके जब जैसे ही यहाँ पर दूंगा, देखिए यहाँ पर हम ये जो टर्मिनल्स हैं हम यहाँ पर इस तरीके से लगा देते हैं, यहाँ और यहाँ, और ये मोटर घूमने लग गया। तो ये काफ़ी तेज़ चल रहा है। अगर हमें इसे स्लो करना है तो हम वो भी कर सकते हैं। फ़िलहाल उसके लिए वोल्टेज कम करने की ज़रूरत पड़ती है, तो ये मैं निकाल देता हूँ इसे। और हम यहाँ से ये जो आप यहाँ पर प्रीसेट देख रहे हैं, इसको हम घुमाकर इसका वोल्टेज हम कम कर सकते हैं। तो फ़िलहाल ये मोटर के लिए 35 वोल्ट ओके है। तो चलिए ड्रिलिंग प्रोसेस शुरू करते हैं। दोस्तों ड्रिलिंग करने के लिए इस टाइप का पॉइंट एट एम एम का बीट है और इसको हम अपने मशीन में लगा देंगे यहाँ पर, और इसका एक ये इसको हम टाइट कर देते हैं। इसको टाइट होने के बाद में इस मोटर को ऑन कर देते हैं। अब ये मोटर ऑन होने के बाद में इसे हम इस तरीके से ड्रिल कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये ड्रिल हो जाता है।
दोस्तों यहाँ सावधानी वाली बात ये है कि आपका हाथ PCB के साइड जो होता है वो ड्रिल उसमें आ, से आपका हाथ चोटिल ना हो जाए, इसका आपको ख़ास ध्यान रखना चाहिए। ये केवल मैं दिखाने के लिए इस तरीके से ड्रिल कर रहा हूँ, आप इसको किसी वुडन प्लेटफॉर्म के ऊपर रखकर इस तरीके से ड्रिल करें। जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ ये तरीका सही नहीं है, क्योंकि इससे हाथ में ड्रिल बीट घुसने का डर होता है।
तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं। और हाँ, मैं सभी के कमेंट्स पढ़ रहा हूँ, किसी के कमेंट्स छूटे नहीं हैं, तो कमेंट्स करते रहिए और वीडियो को लाइक शेयर तो ज़रूर ही कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम इस PCB को बनाने के बाद उसका टेस्ट एंड ट्रायल लेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching and have a nice day.